सो हेलो गाइज, अगर आप दिसंबर महीने में एक अच्छा और तगड़ा ऑलराउंडर स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं, वो भी पंद्रह हजार की प्राइसिंग पर, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप फाइव ऐसे स्मार्टफोन की जो कि आपको अच्छे फीचर्स के साथ देखने मिलेंगे और साथ ही डिस्प्ले, कैमरा, बैटरी और परफॉर्मेंस भी इसमें सबसे अच्छी देखने मिल जाएगी। और हाँ गाइज, मैं आपको अदर वीडियोस की तरह बेकार के स्मार्टफोन बताकर आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करूंगा। तो अगर आपने कई वीडियोस देख ली हैं और अभी तक आपको एक अच्छा स्मार्टफोन नहीं मिला तो वो कमी आपको इस वीडियो में पूरी हो जाएगी। सो वीडियो में एंड तक बने रहें और इस तरह के वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर करें और साथ ही गाइस बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा, क्योंकि जब भी हम वीडियो अपलोड करते हैं तब उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। सो गाइस, आज के टाइम पर डेटा सिक्योरिटी काफी इंपॉर्टेंट हो चुकी है और ऐसे में एक सिक्योर स्मार्टफोन आपको मिल जाए तो एक काफी अच्छी बात हो जाएगी। और साथ ही इसमें आपको एक अच्छी बैटरी, डिस्प्ले, परफॉर्मेंस और कैमरा भी अच्छा देखने मिल जाता है। साथ ही साथ ये स्मार्टफोन एक नॉन चाइनीज स्मार्टफोन है जिसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी एम थर्टी टू फोर जी। बात करें डिस्प्ले की, तो इसमें आपको 6.4 इंचेस की full H D plus super AMOLED display दी गई है। वहीं डिस्प्ले की प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन दिया गया है। साथ ही 800 निट्स की पिक ब्राइटनेस का सपोर्ट दिया गया है। तो यहाँ पर आपको आउटडोर में भी ब्राइटनेस में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। और साथ ही साथ इसमें गेमिंग के लिए 90 हर्ट्ज का रिफ्रेशिंग रेट दिया गया है और वहीं 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट दिया गया है। सो ओवरऑल इसमें आपको डिस्प्ले काफी अच्छी दी गई है, जिसमें आप कंटेंट वगैरह वॉच करने और गेमिंग वगैरह करने में इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। बात करें कैमरा की, तो इसमें आपको 64 plus eight plus two plus two megapixel का क्वाड कैमरे का सेटअप मिलेगा और वहीं फ्रंट में 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। कैमरा मॉड्यूल काफी अच्छा दिया गया है, जिसके फ्रंट और बैक दोनों कैमरे से आप फुल एचडी तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे थर्टी एफपीएस पर और वहीं इसके कैमरे से काफी अच्छी पिक्चर्स भी क्लिक कर पाएंगे। और वहीं इसमें 6000 मेगाहर्ट्ज का बड़ा बैटरी दिया गया है, जिसे चार्ज करने के लिए 15 वाट का चार्जर इसके बॉक्स में ही मिल जाएगा। वहीं ये स्मार्टफोन 25 वाट के चार्जर को सपोर्ट करता है, बट इसमें आपको 15 वाट का चार्जर ही दिया गया है। बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसमें आपको मीडियाटेक हीलियो जी एट्टी का प्रोसेसर देखने मिलता है, जो कि ट्वेल्व एन एम टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। और साथ ही इसमें आपको गेमिंग वगैरह में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, बट यहाँ पर आपको गेमिंग में थोड़ी सी हीटिंग का इशू देखने मिलेगा, बट डेली टास्क और मल्टी टास्क में इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। और वहीं इसमें सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट और फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है और साथ ही 3.5 का ऑडियो जैक और ट्रिपल कार्ड स्लॉट का ऑप्शन देखने मिल जाएगा। तो इसमें आप एक साथ दो फोर जी सिम या एक मेमोरी कार्ड लगा पाएंगे। बात करें ओएस की, तो स्मार्टफोन आपको एंड्रॉइड 11 बेस्ड वन यू आई 3.1 पर देखने मिलेगा, जहां पर आपको सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी काफी अच्छा देखने मिल जाएगा। और साथ ही गाइस इसमें आपको सैमसंग की तरफ से नॉक्सी सिक्योरिटी भी दी गई है, तो यहाँ पर आपका डेटा फुली सिक्योर रहेगा, तो इसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। तो बात करें इसके रैम स्टोरेज की, तो स्मार्टफोन आपको चार जीबी रैम चौसठ जीबी स्टोरेज के साथ चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए की प्राइस पर देखने मिल जाएगा। तो गाइस बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं उन यूजर्स की जिन्हें एक फाइव जी स्मार्टफोन लेना है इस प्राइस पॉइंट पर। तो वैसे तो गाइस पंद्रह हजार की प्राइसिंग पर काफी सारे फाइव जी स्मार्टफोन आ जाते हैं, बट मैं यहाँ पर आपको एक ही स्मार्टफोन रिकमेंड करूंगा जो है पोको एम थ्री प्रो फाइव जी।
तो बात करते हैं इसके डिजाइन की, तो डिजाइन इसमें काफी अच्छा देखने मिल जाता है। एक यूनिक सा डिजाइन दिया गया है। बात करें डिस्प्ले की, तो इसमें आपको 6.5 इंचेस की फुल एचडी प्लस डिस्प्ले दी गई है। साथ ही साथ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन दिया गया है और साथ ही 500 निट्स की पिक ब्राइटनेस का सपोर्ट दिया गया है। तो यहाँ पर आपको सोशल मीडिया वगैरह के लिए काफी अच्छी डिस्प्ले देखने मिल जाती है और साथ ही 90 हर्ट्ज का रिफ्रेशिंग रेट और 180 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट देखने मिल जाएगा। गाइस इसमें काफी स्मूथली डिस्प्ले दी गई है। बात करें इसके कैमरा की, तो इसमें आपको 48 प्लस 2 प्लस 2 मेगापिक्सल के ट्रिपल कैमरे का सेटअप दिया गया है और वहीं इसके फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। गाइस यहाँ पर कैमरा मॉड्यूल एवरेज ही दिया गया है, ज्यादा अपर लेवल को तो नहीं कहूंगा, बट फ्रंट और बैक दोनों कैमरे से आप फुल एचडी तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे 30 एफपीएस पर। बट यहाँ पर आपको कैमरा क्वालिटी भी काफी अच्छी देखने मिल जाती है, तो यहाँ पर आपको कैमरा से भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। और वहीं इसमें 5000 मेगाहर्ट्ज की बैटरी दी गई है, जिसे चार्जिंग करने के लिए 18 वाट का चार्जर इन द बॉक्स दिया गया है। तो इसका बैटरी मॉड्यूल भी काफी अच्छा दिया गया है। बात करें परफॉर्मेंस की, तो इसमें आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 का चिपसेट दिया गया है, जो कि 7 एनएम टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। जिसमें भी आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस देखने मिल जाएगी। तो गाइस इसमें आपको गेमिंग वगैरह करने में काफी कम हीटिंग देखने मिलेगी और साथ ही बैटरी बैकअप भी काफी अच्छा देखने मिल जाएगा। तो परफॉर्मेंस के मामले में ये एक अच्छा स्मार्टफोन हो जाता है। साथ ही इसमें आपको यूएफएस 2.2 की स्टोरेज देखने मिल जाती है। साथ ही इसमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर और हाइब्रिड कार्ड स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है, जिसमें आप दो सिम या एक सिम एक मेमोरी कार्ड लगा पाएंगे। और वहीं ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 11 बेस्ड MIUI 12 पर देखने मिलेगा। थोड़े बहुत इसमें ब्लॉटवेयर एप्स देखने मिल सकते हैं। बाकी ये स्मार्टफोन काफी अच्छा है। तो गाइस यहाँ पर आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस के साथ साथ एक 5G स्मार्टफोन लेना है, तब ये स्मार्टफोन आप डेफिनेटली परचेज कर सकते हैं। ये स्मार्टफोन चार जीबी रैम चौसठ जीबी स्टोरेज के साथ चौदह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए मिल जाएगा। बट इसमें भी आप बैंक ऑफर्स वगैरह अप्लाई करके ये स्मार्टफोन सिर्फ चौदह हजार की प्राइसिंग पर परचेज कर सकते हैं। बात करें अगले स्मार्टफोन की, ये स्मार्टफोन भी काफी अच्छा है, जिसका नाम है Realme 8i। बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसमें दिया गया है मीडियाटेक हीलियो G96 का प्रोसेसर दिया गया है। बट ये स्मार्टफोन भी 12 एनएम टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है, इसमें भी आपको थोड़ी बहुत हीटिंग का इशू देखने मिल जाएगा। बट यहाँ पर आपको सीपीयू परफॉर्मेंस काफी अच्छी देखने मिल जाती है। यहाँ पर आप गेमिंग भी काफी अच्छी तरीके से कर पाएंगे। बात करें डिस्प्ले की, तो इसमें आपको 6.6 इंचेस की full HD plus IPS LCD display दी गई है। यहाँ पर आपको 600 निट्स तक की पिक ब्राइटनेस का सपोर्ट देखने मिल जाएगा। यहाँ पर आउटडोर में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और वहीं इसमें गेमिंग के लिए 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेशिंग रेट का सपोर्ट दिया गया है और साथ ही 180 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। तो इस बड़ी डिस्प्ले के साथ साथ एक अच्छी डिस्प्ले भी देखने मिल रही है, इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। बात करें कैमरा की, तो इसमें आपको 50 प्लस 2 प्लस 2 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरे का सेटअप दिया गया है और वहीं फ्रंट में 16 मेगापिक्सल।
का सेल्फी कैमरा दिया गया है। तो यहाँ पर आपको कैमरा मॉड्यूल एक डिसेंट लेवल का देखने मिलेगा और वहीं इसके फ्रंट और बैक दोनों कैमरे से आप फुल एचडी तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे 30 एफपीएस पर। तो ओवरऑल कैमरा आउटपुट यहाँ पर आपको काफी अच्छा देखने मिल जाएगा। बात करें पावर की तो इसमें आपको 5000 मेगाहर्ट्ज की डिसेंट बैटरी दी गई है, जिसे चार्ज करने के लिए 18 वाट का चार्जर इन द बॉक्स दिया गया है। और वहीं इसमें सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट और फिंगरप्रिंट सेंसर, 3.5 mm का ऑडियो जैक और साथ ही ट्रिपल कार्ड स्लॉट का ऑप्शन देखने मिल जाएगा। बात करें ओएस की तो स्मार्टफोन आपको Android 11 बेस्ड Realme UI 2.0 पर देखने मिल जाएगा। सो गाइस अगर आप इस स्मार्टफोन के लिए इंटरेस्टेड हैं तो यह स्मार्टफोन आपको दो वेरिएंट में देखने मिल जाएगा। तो इसका चार चौसठ वाला वेरिएंट आपको देखने मिलेगा तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए की प्राइस पर। वहीं अगर इसका आप छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट परचेज करते हैं तो इसमें आपको पांच जीबी तक की वर्चुअल रैम का सपोर्ट देखने मिलता है, यानी कि यहाँ पर आपको टोटल ग्यारह जीबी तक की रैम देखने मिल जाएगी, जिसमें एक सौ अट्ठाईस जीबी तक का स्टोरेज भी देखने मिल जाएगा। तो ये वेरिएंट वाला स्मार्टफोन आपको पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए की प्राइस पर देखने मिल जाएगा। तो गाइस अगर आप चाहें तो इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइस बढ़ते आगे बात करते हैं कुछ ऐसे ऑलराउंडर स्मार्टफोन की जिनके फीचर्स आपको बेस्ट से बेस्ट देखने मिल जाएंगे। यहाँ पर दो से तीन स्मार्टफोन है जो कि आपको काफी अच्छे स्पेक्स देखने जो कि आपको काफी अच्छे स्पेक्स दे देते हैं, जिसमें से एक है Redmi Note 10s। Guys अगर आप चाहें तो Realme 8 को भी चेकआउट कर सकते हैं, वो भी एक अच्छा स्मार्टफोन है, बट मैं यहाँ पर बात करूंगा Redmi Note 10s की। बात करें कैमरा की तो यहाँ पर आपको काफी अच्छे कैमरा देखने मिल जाएंगे। तो इसके बैक में 64 का मेन प्राइमरी लेंस, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस देखने मिल जाएगा। तो टोटल क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। और वहीं इसके फ्रंट में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। तो वहीं इसके फ्रंट कैमरे से आप फुल एचडी तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे 30 एफपीएस पर और इसके बैक कैमरे से 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे 30 एफपीएस पर। गाइस इसमें आपको कैमरा क्वालिटी काफी अच्छी देखने मिल जाती है। बात करें इसके परफॉर्मेंस की तो इसमें आपको MediaTek Helio G95 का प्रोसेसर देखने मिलता है, जो कि एक गेमिंग चिपसेट है। तो इसमें आपको परफॉर्मेंस में डेफिनेटली कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। तो ये चिपसेट भी ट्वेल्व एन एम टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है, जिसमें आपको थोड़ी सी हीटिंग का इशू देखने मिलेगा, बट ओवरऑल इसमें आपको परफॉर्मेंस काफी अच्छी देखने मिल जाएगी। साथ ही इसमें यूएफएस 2.2 की स्टोरेज भी देखने मिल जाती है। साथ ही इसमें रीड एंड राइट का सपोर्ट भी देखने मिल जाता है। बात करें डिस्प्ले की तो इसमें आपको 6.43 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। साथ ही कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी देखने मिल जाता है। और वहीं इसमें गेमिंग के लिए नॉर्मल 60 हर्ट्ज का रिफ्रेशिंग रेट दिया गया है और 180 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट। यहाँ तक बात करें इसके बैटरी की तो इसमें आपको 5000 मेगाहर्ट्ज की डिसेंट बैटरी दी गई है और वहीं इसमें चार्जिंग के लिए 18 वाट का चार्जर इसके बॉक्स में ही मिल जाएगा। तो ओवरऑल यहाँ पर बैटरी बैकअप काफी अच्छा दिया गया है। और वहीं इसमें प्रोटेक्शन के लिए साइड माउंट और फिंगरप्रिंट सेंसर और 3.5 का ऑडियो जैक दिया गया है और इसमें सिम मेमोरी कार्ड लगाने के लिए ट्रिपल कार्ड स्लॉट का ऑप्शन देखने मिल जाता है। बात करें ओएस की तो स्मार्टफोन एंड्रॉइड 11 बेस्ड MIUI 12.4 5 पर देखने मिलता है। तो यहाँ पर आपको बहुत ही कम ब्लॉटवेयर एप्स और एड्स वगैरह देखने मिलेंगे। सो गाइज अगर आपको एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन परचेज करना है गेमिंग एंड कैमरा के लिए इस प्राइस पॉइंट पर, तब आप इस स्मार्टफोन की ओर डेफिनेटली जा सकते हैं। तो स्मार्टफोन आपको छह जीबी रैम चौसठ जीबी स्टोरेज के साथ चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे की प्राइस पर देखने मिल जाएगा। लेकिन गाइज अगर आपको कम बजट में एक अच्छी गेमिंग करनी है और साथ ही साथ एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेना है, तब आप यहाँ पर देख सकते हैं मोटोरोला का मोटो जी फोर्टी फ्यूजन। तो smartphone plastic frame plastic body के साथ बना हुआ है। तो यहाँ पर डिजाइन वगैरह काफी अच्छी देखने मिल जाती है। बात करें डिस्प्ले की, तो इसमें आपको 6.8 इंचेस की full H D plus I P S L C display दी गई है, जिसमें गेमिंग के लिए 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेशिंग रेट और 240 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है और साथ ही एच डी आर टेन का सर्टिफिकेशन भी दिया गया है। तो ओवरऑल गाइस इसकी डिस्प्ले सबसे बेस्ट दी गई है, काफी अच्छी स्मूथनेस इसकी डिस्प्ले में आपको देखने मिल जाएगी। बात करें परफॉर्मेंस की, तो इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 732G का प्रोसेसर दिया गया है, जो कि काफी धमाकेदार प्रोसेसर हो जाता है इस प्राइस पॉइंट पर। यहाँ पर डेली डे टास्क और मल्टीटास्किंग में इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। बात करें कैमरा की, तो इसमें आपको 64 मेगापिक्सल के साथ 8 प्लस 2 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है और साथ ही 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। तो इसका कैमरा मॉड्यूल भी काफी अच्छा दिया गया है, काफी अच्छी कैमरा क्वालिटी इसमें आपको देखने मिल जाएगी। और वहीं इसमें फ्रंट और बैक दोनों कैमरे से आप 4K वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे 30 से 60 एफपीएस पर। बात करें बैटरी की, तो इसमें आपको 6000 मेगाहर्ट्ज का बैटरी देखने मिलता है, जिसे चार्ज करने के लिए 20 वॉट का टर्बो चार्जर इसके बॉक्स में ही मिल जाएगा। बात करें अदर फीचर्स की, तो इसमें आपको 3.5 का ऑडियो जैक और रियर फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट दिया गया है और साथ ही इसमें हाइब्रिड कार्ड स्लॉट का ऑप्शन देखने मिलता है। और बात करें इसके ओएस की, तो smartphone Android 11 based clean stock Android के साथ आता है, तो बिल्कुल ही क्लीन एक्सपीरियंस इसमें आपको देखने मिल जाएगा। किसी भी प्रकार के ब्लॉटवेयर एप्स और एड्स वगैरह बिल्कुल देखने नहीं मिलेंगे। सो गाइज अगर आप इस स्मार्टफोन को परचेज करना चाहते हैं तो ये स्मार्टफोन आप चार जीबी रैम चौसठ जीबी स्टोरेज के साथ चौदह हजार की प्राइसिंग पर परचेज कर सकते हैं। वहीं इसका दूसरा वेरिएंट छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के साथ ये स्मार्टफोन आप पंद्रह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए की प्राइस पर परचेज कर सकते हैं। सो गाइज ये थे top 5 best allrounder smartphone जो कि आपको 15,000 की प्राइसिंग पर देखने मिल जाते हैं। तो गाइज अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज हमें कमेंट करके बताएं और इस तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर करें। Thanks for watching.